वहीं जेडीयू के वरिष्ठ नेता k.c tyagi से News1 India ने खास बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने असदुद्दीन ओवैसी, तेजस्वी और manishankar ayyar पर तंज कसा है और क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं।
कांग्रेस नेता manishankar ayyar अक्सर अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चाओं में रहे हैं। कभी पाकिस्तान को लेकर तो एक बार फिर से उन्होंने चीन को लेकर एक विवादित बयान दिया है। manishankar ayyar ने कहा है कि उन्नीस सौ बासठ में चीनियों ने कथित तौर पर भारत पर आक्रमण किया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए जेडीयू के वरिष्ठ नेता, नेता k.c tyagi जी हैं। सर, manishankar ayyar के इस बयान को आप किस तरीके से देखते हैं?
नहीं, ये शहीदों का अपमान है, वीर सैनिकों का अपमान है, जिन्होंने अपने आहुति देकर भारत माता की रक्षा की, सीमाओं की रक्षा की। समूचा विश्व गवाह है कि पंडित श्री जवाहरलाल नेहरू की गुट निरपेक्ष और शांति की नीति के विरुद्ध चीन का ये आक्रामक हमला था और चाउ एन लाई के नेतृत्व में विश्वासघात किया गया था भारत के साथ, जो विश्व शांति के पथ पर उस समय अग्र था। श्री अय्यर इस तरह के बयानों के लिए जाने जाते हैं, जिससे उनकी पार्टी की भी और भारत की भी दोनों की स्थिति हास्यास्पद होती है। ये उनका बयान भारत विरोधी है, ये उनका बयान चीन की प्रशंसा में है और उनको इसके लिए क्षमा याचना करनी चाहिए।
चूंकि आप बिहार से आते हैं सर, tejashwi yadav और तेज प्रताप यादव दोनों ने ही सीएम योगी को लेकर बयान दिया है। पहले tejashwi yadav ने कहा, किम जोंग से सीएम योगी की तुलना कर दी, उसके बाद तेज प्रताप यादव ने कहा कि मैं ही सबसे बड़ा बाबा हूं, किसी बाबा का जादू बिहार पर नहीं चलने वाला है।
परिवारवाद की राजनीति का ये नृशंस और विभत्स स्वरूप है, जब दोनों भाई मिलकर के उत्तर प्रदेश के लोकप्रिय मुख्यमंत्री के विरुद्ध इस तरह की टीका टिप्पणी कर रहे हैं। वो जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि हैं, मुख्यमंत्री हैं और किम जोंग को लेकर के जिस तरह की हास्यास्पद, बेवकूफी भरी और निम्न स्तर की टिप्पणियां समूचे दुनिया के समाचार पत्रों में की जाती हैं, उससे साबित होता है वो सनकी हैं, तानाशाह हैं। उनकी तुलना हमारे मुख्यमंत्री से करना ये अपमानजनक है। दोनों भाइयों को संयुक्त रूप से प्रेस वार्ता करके क्षमा मांगनी चाहिए।
एक आखिरी सवाल रहेगा सर, asaduddin owaisi ने कहा कि एनडीए ने इस पूरे चुनाव को मुसलमान बना दिया है। उन्होंने कहा कि अतीक अहमद पर किस तरीके से गोलियां चलाई गई, उनके बेटों पर किस तरीके से गोलियां दागी गई। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर जरूरत पड़ी तो संविधान बचाने के लिए हम इंडिया अलायंस के साथ भी चले जाएंगे।
श्री ओवैसी जी उत्तेजनात्मक, भावनात्मक, आपत्तिजनक बयान करने के लिए जाने जाते हैं। मैं उनसे असहमति रखता हूं कि अगर इंडी गठबंधन की जरूरत पड़ेगी वो अपना मत अपने पास रखें। एनडीए का बहुमत आने जा रहा है और इंडी गठबंधन को नेता प्रतिपक्ष बनने के लिए जरूर उनकी एक वोट की जरूरत पड़ सकती है।
धन्यवाद। हमारे साथ बातचीत कर रहे थे जेडीयू के वरिष्ठ नेता k.c tyagi जी। वीडियो जर्नलिस्ट विनीत के साथ मैं पीयूष तिवारी, नई दिल्ली।